ये जो caste वर्ड है इसको आप कहिए या तो पोर्तुगीज कास्टा या लैटिन कहिए कास्टोस, दोनों ही इंडियन नहीं है। और उनके यहाँ ये कंसेप्ट लागू थे, it was related to purity of blood. हमारे यहाँ प्योरिटी ऑफ ब्लड का कोई कंसेप्ट नहीं था। And they forced these concept to our system of stratification which they called varna and jaati. और वर्ण की भी एक असलियत क्या है, हर कोई उसको लिखता है वर्ण, and they translate it as colour. Reality क्या है, मैंने bhagavad gita 413, Nirukta 214, Samaveda, Homo hierarchicus है एक एंथ्रोपोलॉजी की बुक, कई सारे रेफरेंसेस लेके finally I concluded that this varna is derived from the Sanskrit base vri with expansion varna. और मुझे नहीं पता है कि लोग ये क्यों लिखते हैं, इससे बड़ा क्लियर हो जाता है। Varna means to select. We can select our own social status depending on our ability and experience and behavior towards other and whatever is done. And Varna is assigned by the guru when you become Snatak. And they say it is by birth. तो शुरुआत से ही जो है, जो गलती चली आ रही है, मुझे नहीं पता हमारी इतने भी सेक्रेड टेक्स्ट है वो सब में ये क्यों मिलता है, जबकि सही तो यही है, ये सही नहीं हो सकता। अगर कोई मेरे को एक्सप्लेन कर दे तो मैं मान भी सकता हूँ। तो हमने जो है शुरुआत की वर्ण से, तो बढ़ते जाइए बढ़ते जाइए। जाति का शब्द जो है मनु में आता है, एक जाति द्वि जाति करके, and that too is the sense of varna. और जाति शब्द जो है वो भी संस्कृत के ज्ञाति से बनता है। हम्म? जाति वर्ड जो है that is derived from the Sanskrit jaati, that means kin group. Kin group तो सबके होते हैं, तो जाति में क्या प्रॉब्लम है? वो जाति को कास्टिज्म से क्लैश करके और फिर जाति को अब्यूज़ करेंगे, फिर फाइनली वर्ण को अब्यूज़ करेंगे, फिर फाइनली हिंदुइज्म को अब्यूज़ करेंगे और फिर सनातन को अब्यूज़ करेंगे। अब हिंदू की अगर बात करते हैं, आप शास्त्रों में मिलता है एक दो तीन जगह, कहीं कहीं इस्तेमाल हुआ था, ज्योग्राफिकल एंटिटी सब लोग जानते हैं, but it was popularised by Raja Ram Mohan Roy in his writing of 1816।
होता क्या है, जैसे ये कॉलोनियल पीपल अफ्रीका गए पहली बार, so whole of the Africa was living in small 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 uncentralized communities and they wanted somebody to rule. So they created some units, 20, 30, 40, 50 units create करके एक चीफ बना दिया। शुरू में अफ्रीकन हंसते थे कि chief is sent by the god, इन लोगों को राज करना राज करें, ये हमें क्यों डिस्टर्ब कर रहे हैं। But because the force was there, तो एक जनरेशन नहीं तो दो, जो दो जनरेशन में whole of Africa became centralized. इसी तरह से इन्होंने अम्ब्रेला टर्म हिंदू क्रिएट किया। और मनु बैशिंग की जो बात शुरू हुई, आ, आप वो बहुत तारीफ करते हैं ज्योतिबा फुले की। आ, वैसे तो मैंने इस किताब में राजा राम मोहन राय की जो कब्र है लंदन में उसकी फ़ोटो भी दी है कि वो तो क्रिश्चियन थे वैसे ही। उसी तरह से ज्योतिबा फुले का मैं अभी थोड़ा बहुत काम कर रहा हूँ। एक साहब हुए हैं, उनका नाम था टी टी पडवाल, तात्या पडवाल, और उन्होंने एक किताब लिखी है जाति भेद, जाति विभेद विशेषिका, समथिंग लाइक दैट, 1861 और फिर 1865 में, और इन साहब ने उसको पब्लिश किया था। यहाँ से शुरू होता है मनु को गाली देने का मसला। यहाँ बताया गया है कि जो हायर caste जो थी Varna के लिए जो इस्तेमाल करते हैं, कि वो तो अपने आप को जैसे मालिक समझते थे समाज का, और सारी पनिशमेंट लोअर caste के लिए होती थी, शूद्रों के लिए होती थी। पहली बात तो ये है कि शूद्र वर्ड का इस्तेमाल कहीं नहीं हुआ है। ये लोग बात करते हैं टेंथ मंडल की, और टेंथ मंडल में भी जो एक बार हुआ है वो एक ही बार हुआ है, और सब हिस्टोरियन कहते हैं कि this tenth mandal it has been inserted later on. Manu नहीं बात करते शूद्र की, he always talks about three varnas. और वो क्या कहते हैं कि everybody, let us say maybe he doesn't talk of Shudra, maybe he thinks that everybody is born a Shudra. जब तक आप नॉलेज गेन नहीं करते, your behaviour it is not accountable. So when you have that sacred thread and go to Gurukul, and whatever your experiences are there with respect to your own Guru Bhais and with, with the Guru, and when you become graduate, which you call Snatak, and Guru assigns you that Varna. So depending on your caliber, your nature, his experiences with you, he gives you Brahman, Kshatriya or Vaishya. Those only who could not complete their education or who were not interested in education, they were declared Shudras, but their children could become again Brahmin, Kshatriya, Vaishya.
And they say by birth है ये तो। तो शूद्र की बात नहीं की जाती कभी भी। लेकिन ये जो है पड़वाल साहब, शूद्रों के कान में सीसा डाल दिया। हमने भी बचपन में पढ़ते थे किताबों में, पता नहीं वो किताबें थी कैसी वो। लेकिन अगर हम फिर से I I rely mainly on manusmriti, मेरा जो ज़्यादातर जो इंटरेस्ट है indian history में manusmriti है और इस्लामिक हिस्ट्री है। तो manusmriti क्लियरली कहते हैं चैप्टर एट श्लोक 337 338, शूद्र अगर चोरी करता है तो चोरी के सामान का आठ गुना उसको खामियाजा देना पड़ेगा। और ये लोग इतने पे फुल स्टॉप कर जाते हैं, देखो जी शूद्र को कर दिया। आगे लिखा है वैश्य को उससे दो गुना, क्षत्रिय को उससे दो गुना, और ब्राह्मण को उससे दो गुना, चार गुना, सौ गुना, एक सौ बत्तीस गुना, कितना भी कर दिया जाए। क्यों? Higher the social status, greater is the knowledge of rules and greater is the expectation to follow those rules. और उससे एक पहले श्लोक में एक थ्री थर्टी सिक्स में लिखा है कि जितने आम आदमी को सजा होगी जिस बात के लिए, राजा को उससे एक हजार गुना होनी चाहिए, तो राजा तो क्षत्रिय ही होगा। तो उन लोगों की जितनी भी ब्रेकिंग इंडिया कोशिशें थी कि वन टू वन फोर टोटल श्लोक हैं जो रेलेवेंट हो सकते हैं, जेन्युइन हो सकते हैं, बाकी नहीं हो सकते। जैसे मैं आपको बताता हूँ, चैप्टर फाइव में अगेन मुद्दा यही है कि देखो किस caste के लिए क्या है। अगर ये सर आएंगे तो इनको ये वाला मीट परोसा जाएगा, ये सर आएंगे तो ये वाला मीट परोसा जाएगा, ये वाला आएगा तो ये मीट परोसा जाएगा। उसी चैप्टर में फिर कई श्लोक हैं और सबसे इम्पोर्टेंट जो है श्लोक श्लोक फाइव फिफ्टी वन, चैप्टर फाइव फिफ्टी वन, जिसमें कहा गया है जो शिकार करने जाता है, लेके आता है, दुकानदार को बेचता है, जो टुकड़े काटता है, जो खरीदता है, जो घर लाता है, जो पकाता है, जो सर्व करता है, जो खाता है, सारे क्रिमिनल हैं। अब बताओ कहीं कोई डाउट बचता है वायलेंस अगेंस्ट एनिमल्स के लिए? तो कुल मिलाकर के जो बेसिक ऑब्जेक्टिव था, उन्होंने जो नॉलेज दी सारी हमारे leftist को दी। हमारे leftist ने वो सारी नॉलेज जो है शुरू से लेके, आपको पता ही है पहले फिफ्टी इयर्स जो भी थे, और हमारे जो एन सी आर टी जब आई, नूरुल हसन हमारे जो शिक्षा मंत्री थे, क्लियर गाइडलाइंस थी historians को, ड्यूरिंग मिडेवल रूलर्स जो है उनको क्रिटिसाइज नहीं करना कभी भी, कोई भी एट्रोसिटी नहीं मिलेगी आपको हिस्ट्री में। जबकि tuzuk e jahangiri में जहांगीर खुद कहता है कि मैं और मेरे अब्बू एक रात भी चैन की नींद नहीं सो पाए, हम दोनों ने मिलके पाँच लाख से ज़्यादा लोगों को कत्ल किया होगा, फिर भी कोई ना कोई रोज़ सिर उठा देता है।
हमारी हिस्ट्री नहीं कहेगी। और दूसरा, मॉडर्न इंडिया में नेहरू गांधी फैमिली के अलावा किसी को हाईलाइट नहीं करना।